नवजोसिन सिद्धू के बाहर आते ही होगा शक्ति प्रदर्शन पंचाब प्रदेश कॉंग्रस के पूर्व प्रधान नवजोसिन सिद्धू के 26 जनवरी को जेहल से बाहर आने को लेकर स्यासी हलचल तेज हो गई है नवजोसिन सिद्धू के बाहर आने के बाद बड़े कारिक्रम आयोजित करने की तैयारियां भी शुरू हो चुकी है इस दोरान सिद्धू अपना शक्ती प्रदर्शन तो करेंगे ही लेकिन इसके साथ ही धार्मिक स्थलों में सिर्फ भी जुकाएंगे बताने की नवजोसिन सिद्धू की रहाई शबिस जन्वरी शाम साथ बजे तैय हुई है सुचना है कि वे पट्याला जेल से निकलने के बाद सीदे ही दुखनिवारन गुर्द्वारा साहिम में नतमस्तक होने के बाद माता महाकाली मंदिर में पहुँचकर माथा टेकेंगे उसी रात वे अमिर सर के लिए रवाना हो जाएंगे रात को वे शाम के बाद बड़े जलूस के साथ वे सुबह गोल्डन टेंपल पहुँचेंगे इस जलूस के साथ ही वे दुर्ग्याना मंदिर, जल्यावले बाग और रामतिर्थ मंदिर माथा टेकने पहुँचेंगे वहीं 2022 चुनावों के दरान कॉंग्रेस को सबसे बड़ा नुकसान धड़े बाजी से हुआ है लेकिन सिद्दू की रहाई के बाद आयोजित होने जा रहे है इस शक्ती प्रदर्शन में एक जुटता को दिखाने का पर्यास किया जाएगा खास बात है कि कभी सिद्दू के खिलाफ खड़े कॉंग्रेस सी चैरे पहले ही सिद्दू को जेल में मिलकर आ भी चुके हैं जो आने वाले समय में सिद्दू की मजबूत शवी को बयां करते हैं